यह देखो यह देखो इसकी मांजी की क्वालिक्ट यह देखो बड़ा टेरी से आप पतंग के अंदर आप पूरा आसमान खाली कर दोगे यह देख से लिए हजार चोबीस तक हम यही रेट देने वाले हैं मां इस की वीडियो में बात करने वाले हैं जैपूर के हांड्र प्राय की बेस्ट पतंग शॉप हाद जी मोहमद यूनुस पतंग वाले जी की आप पीछे देख सकते हादी मोहमद यूनुस पतंग वाले तो इनकी जो वीडियो है आज हम कर रहे हैं क्योंकि मेर को है ना इनका एक्सप्रियंस काफी अच्छा लगा है और आज वापिस से इन कहां से आपको बैस्ट बैस्ट पतंग की शॉप मिलेंगे हादीपुरा में आज उसी के बारे में बात करने माले हैं तोड़ा संदर आदेए आपको क्या करना है चैनल को सब्स्क्राइब करना है लाल कलर का बटन आ रहा हो उसको दबाके और वीडियो को शेर और लाइक करन हिगे पूरा पतंग को का मिलेगा नीचे देखेंगे अपदाय बाय कहीं पर देखी आप को पटंगि इन का भीडियो बस वीousटार्ट करते हैं मंजे बताते हैं आपको नहें हैंसे आपको कैसे पहुंचना आए किसे आप कॉंट्बाट कर सकते वह ौसारत हुई आअ कर दो नहीं वाला है तो गाइज आज की वीडियो में हम आपको मंजे के बारे में बताएंगे हम आपको पतंगों के बारे में बताएंगे हमार साथ वापिस से आज चुके हैं आदिल भिया भिया कैसे हो आप पिछली वीडियो का रेस्पोंस कैसा राविया बहुत बढ़िया ना तो इस बार हमारी ओडियंस को क्या नया दिखाने वाले हैं आपकी बार बहुत सारी पतंगों की विराइटी दिखाने वाले हैं तो अपने कुरसी की पेटिया बान लीजे क्योंकि हमारे पास जितनी भी विराइटी की पतंग्स है ना जो पतंग है, मंजे हैं, वो सारा अदिल भाई आज की वीडियो में बताने वाले हैं, अदिल भाई कितनी वेराइटी नई पतंगों की आगई है तो गाईज अभी हम 시작 करते हैं वीडियो और आपको मताते है 1 से 1 बढ़ यह पतंग और मंजे अभी हमारे पास है अदिल भीया, अदिल भीया स्टार्ट ही करने वाले हैं और सारा को समान लेके बैट गये हैं और हमको एक एक चीज की डिटेल बताने वाले मैं तो पहले तो आपके अपने जो सब्सक्राइबर उनको थेंक्यू बोलना चाता हूँ सब्सक्राइब करें और तो जक्राइबर और यह बढ़ मार्किट के अंदर यह 15-20 रूपे की शेल होती और आपको दस रूपे नव रूपे का पीस पैकेट पड़ता है एक इससे बढ़ी आती पिरिंड के अंदर यह वाले यह 16 रूपे का पड़ता है और 30 रुपे का बिकता है एक इससे बड़ा आता है पिरिंड के अंदर ये वाला ये पिरिंडर कागस के अंदर है ये 20 रुपे का प्रता है और 40 रुपे का सेल होता है ये वाला अब इससे बड़ी पतंग आती पॉलिटीन के अंदर प्लास्टिक के अंदर ये देख सकते हो आ 80 रूपे की 100 पतंग मिलेगी आपको मात्र ये 25 इंची का साइज होता है ये वाला 80 रूपे की 100 एक से बड़ी पतंग आती है ये वाली ये आपको पड़ेगी 110 रूपे की 100 जो 3-4 रूपे की भिक्ती मार्किट के अंदर एक इससे बड़ा वाला साइज आता है 25-27 इंची का साइज पॉलिटीन के अंदर ये 140 रूपे का पड़ेगा 100 हो चाहर से पांश रूपे की विकती किऊ उस आधी काटन वाली यह वाली यह करक्टर आते हैं सरन फंदर से करेक्टर मिलेंगे कि अंदर काटन मिलेंगे यौ डिश रूपे की पड़ींगी waste in market के अंदर प्रिंध के अंदर कि यह यहाली 27 साइट हाता और 10 से 15 प्रिंट मिलते हैं इसके अंदर आपको बहुत सारे पैटर्न बहुत सारे डिजाइन मिल जाएंगे इसके अंदर आपको यह 250 रुपे की सो पड़ेगी सारी पतंग फ्रेश मिलेगे आपको यह देख सकते हो गोल्डन वगेरा टेप लगी ब्लेक कलर कर डोट डोट हो आपको पड़ता है कि बहुत सारे पैटर रुपे कि सो पतंग इसके अंदर आप को एक इसके अंदर बड़ा साई जाता है मेटल के अंदर यह metallic होता है original metallic इसकी quality देख सकते हो आप 35-30 इंची size होता है 10-15 pattern मिलेंगे इसके अंदर यह आपको पढ़ेगा 450 रुपे का सो 10-12 रुपे का सेल होता है यह आगी भी एक इसी के अंदर आता है मटका पापलेट जिसको बोलते हैं मटका यह वाला यह आपको पढ़ेगा 450 रुपे का एक इसी के अंदर आता और 27 इंची size वह आपको 350 रुपे का पढ़ेगा एक पन्नी के अंदर प्रिंट का आइटम दिखा रहों हम आपको बड़ा वाला साड़े 22 सिंची के अंदर यह वाला साइज होता है यह आपको पढ़ेगा 700 रूपे का सो इसके अंदर बहुत सारा कलर मिल जाएंगे अभी कलर दिखाना पॉसिबल निया सेंपल बहुत सार रखे वे हैं इसके अंदर 22 चोकोर के अंदर आता है तावा फुल साइज यह पन्नी कागस की पतंग होती है नोंकि demand market में बहुत जादा होती है मलाब कि most of the जो लोग होते हैं जो पब्लिक होती है कागज की पतंग धूणती है तो अब आदिल भाई आमें कागज की पतंग मताईंगे विए पहले तो सबसे छोटी पतंग कागज के कौन सी है और कितने पतंग पतंग इसके अंदर काफी सारे डिजाइन देखने को मिल जाएंगे आपको यह बढ़ेगी आपको 170 रूपे की सो 170 रूपे की सो चार से पांच रूपे की सेल होती है एक इसी के अंदर आता है यह 25 इंची का साइज होता है इसके अंदर भी कलर डिजाइन बहुत सारे मिल जाएंगे आपको यह इस तरीके से आप स्क्रीन शोट लीजिए हमें वाटसप कीजिए बिल बना देंग होगी आप कमेंट करके बता सकते हैं या इनको फोन करके बता सकते हैं नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो जाएगा जो भी इनका नंबर है वाटसप किसी भी कोने में हम से माल मंगा सकते हैं क्योंकि मेरा इसको देखा और उनका काम महां से भी होता है तो आप और कर सकते हैं इन पर नंबर इनका आजाएगा आप कौन सी भी यह चील है यह शेहावाटी इलाके में पंजाब में हैदराबाद में जादा चलती है यह वाली पतंक देख सकते हैं पंजाब गुजरात है यहां पर बह पढ़े हैंते साइज होता है यह 20% दोशो बीस रुप missions के अंडर वाईट है डोसा की चो दोस थोडीस अधर नोटें सबॉलती है और इ पतंदी यह सोशी किल ँभी होलती आघी पहुत वर्क जादा किया वह पेपर क्वालिटी बढ़िया यह 270 रूपे की पढ़ती और 8 रूपे की सेल होती है तो भाई आप हमारी जो पब्लिक है जो मिस्टर जैपूर की जनता है उसके लिए और कौन सी कागज की पतंग बताने वाले यह की चील के अंदर डिजाइनेबल पतंग है यह हम आपको देने वाले हैं 260 रूपे की सो चे से 7 रूपे की सेल होती है साड़ा सत्ता है इस इस इंची साइज होता है इसका इसके अंदर भी 10-15 पिरिंट मिल जाएंगे आपको एक इसी के अंदर बढ़िया पेपर के अंदर आती है यह वाली यह 280 रूपे की है साड़े साथ इस इस साइज होता है गोल्डन टेप लगी भी होती है डबल डिजाइन होता है इसके अंदर इसके अंदर बढ़ा साइज आता है यह देख सकते हो आप शाड़े 26 इंची साइज होता है यह भार की पतंग रामपूर की यह 300 रूपी की 100 पतंग पढ़ेगे आपको मात्र 6-7 रूपे सेल आउट होता है एक बड़े साइज के अंदर यह वाला पतंग होता है 300 रूपे का अधर माल जा रहा है यह वाला बहुत पसंद करते हैं समाल को शाड़े साइज होता है 8-9 रूपे का सेल आउट होता है और हमारे पास से मात्र 320 रूपे का पढ़ता है एक इसी के अंदर गुड़े वाला आता है जिसको नीचे से पत्ते वाला बोलते हैं यह वाला यह भी 320 प्रिंट ऑऽरम नीचे से इंदर यह 380 रूपे का पढ़े मात्र और 9 रूपे का सेल रूपे का से लता ही घर के Says बड़ा प inacसिए एक बड़ा प FX के अंदर आपपको पतंग दिखाने वाले पिष्दी साल भी काफी डिमांड आई थे अलमास काईट की यह सरीफ हमारे पास ही होती है यह देख सकता है इसकी स्टैंप यालमास काईट की पतंग होती है यह आपको पढ़ेगी 480 रूपे की सो दस रूपे सेल आउट होता है अब आपको दिखाने वाले हैं राजिस्थानी पतंगे कलर्फुल पतंगे यह साड़े तीस इंची साइज होता है 15 पैटान होते हैं इसके अंदर इसको सबसे ज़्यादा पसंद हैदरबाद तेलंगाना तमिलनाडव पंजाब में पसंद करिया जाता है यह 35 इंची पतंग होती है गॉल्डन टेप के साथ होती है यह आपको पड़ेगी 420 रूपी की सो ओनली गॉल्डन टेप के साथ होती है और चारसू इस रूपे की पड़ेगी 10 रुपे का सेल आउट होता मार्केट में यह काफी सारे डिजाइन मिल जाएंगे एक चील दिखाईती में चोटी यह बड़ी चील है यह राजिस्तानी दिहाती लागों में ज्यादा चलती है 15 रुपे सेल आउट होता है और यहमारे पात से 500 रुपे की पड़ती है यह 10 रुपे का सेल आउट होता है यह बार्केट के अंदर एक यह टूर्णमेंट काइट होती है बड़ी कवह जिसको बोलते है यह वाला किलब काइट है यह आपको पड़ेगा चार्सु असी रुपे का सो मात्र चार्सु असी की सो अधर दस रुपे की बिक्ति यह भी मार्क हां 12 रुपे सेल आउट होता है यह वाला काफी सारे कलर होते हैं पिछली साल भी अलमास काइट की दिखाई इसी साल भी क्योंकि यह कारिगर हमारे लिए बनाता शिरिफ पतंग अलमास काइट यह आपको सा 580 रुपे की 100 पतंग पढ़ेगी पांसों सी की सो हां 10 रुपे 12 सेल आउट होता है वाला भी क्वालिटी अच्छी लग लिए यह सिखी वी तिल्ली आए सभी है यह अब तो मशीनों से सीखने लग गए अब तो को नया नया तरीका आने लग गए सब एक किलब काईट है गोल पतंग जिसको बोलते हैं डोंगा बड़े पत्ते के अंदर यह यह आपको पड़ेगी मात्र छे रूपे की 600 रूपे की सोर 15 रूपे का सेल होता है मार्किट के अंदर साड़े 34 सिंची साइज पूरा होता है इसके अंदर आपको दिखाने वाले रामपूर की पतंग यह देख सकते हो आप स्टेंप लगी है बहुत सारे काफी सारे डिजा जोता है यह पूरा जेन्ची साइज है डस ते पंद्रा पैटन मिलेंगे अंदर आपको यह आपको साड़े 600 रूपे की सो पड़ेगी ऑटीस रूपे कि अंदर आब यह त्यक्ता यह तावा जिसको तावा बोलते यह देखो इसके अंदर यह तावा है यह आपको तेयरा सो पचास रुपए का पड़ेगा और पंद्रा पिरिंट मिलेंगे इसके अंदर आपको 25-25 इंची का साइस होता है यह वाला गोल्टन टेप लगी विए सके अंदर यह सेफ्टी टेप है यह गोल्टन टेप लगी विए यह देख सकते हैं कितना पतंगों का जो भंडार है मस्जिद चीते वालान है यह मस्जिद है मस्जिद आपको हंडीपुरा वाली गली में मस्जिद मिलेगी मस्जिद के जस्ट सामने यहाँ पर इनकी यह शौप है आप नाम देख सकते हैं आप इनका नाम लिखा होगा हाजी मौम्मद यूनूस पतंग वाले और इनका दोस्तों आप बारी आ चुकी है जो मांजा होता है वह कौन-कौन सी वेराइटी का है कौन सा बैस्ट क्वालिटी का हम आपको मांजा दिखा सकते हैं यहाँ पर 15 प्लस वेराइटी है अब आदिल भाई एके करके आपको बताएंगे मंजे की वेराइटी दिखाना चाहते है यह मंजे की चर्की है यह 40 रूपे से स्टार्ट ए एक रito कीचर ही मंजे की यह 40 रूपे की चर्की है एक रिलotte इसी सə नभी रूप вый की मार्केट में एक इस से बड़ीसर की रियासता की रियासतEr का कनाम दो इसोट प्वालिटी है एक रियल के अंदर ही आपको सध numéro 13 बात हैं हम 3 रिल के ऊपर ये 3 रिल की चरकी है दोगंदारी की ये 190 रूपे के आपको पढ़ती है और 2.500-400 रूपे की सेल आउट होती ऑगे एक 3 रिल के अंदर बेटर क्वालिटी आती है ये इसके अंदर थोड़ा सा मैटर थोड़ा लगावा होता है येWow पढ़ेगी 240 रूपे की चरकी 400 रूपे का सेलाउट होता आगे मार्किटी के अंदर यह एक तीनी रूपए की चरखी मात्र और मार्केट के न्दर 900 रूपए की बिक्ति है अब हम आते हैं चेरिल की वेरायटी दिखाएंगे आपको यह जितनी वेराइटी दिखाएंगे इसाब बलक बलक पिलेने पर आता है हैं हम आपको रेट बता देंगे क्वांटिटी आप बता दीजिए कितनी आपको भेजिन मंगवा नहीं है अब छे रिल की सबसे कम रेट की चर्की पड़ेगी आपको मातर अब आता है तीन इल्गा पांड़ा यह हैं नो तार का मांजा होता है है तेलंगाना तमिलनाडू बड़े इस्टेटों के अंदर बहुत पसंद करते हैं इस मांजे को मल्टिक्रार मांजा होता है यह तीन दिल का चर्खा आपको 400 रुपए का पढ़ने वाला है जो आपके हमापको 400 में देने वाले यह तीन दर नो तार होता है इसATOR अरधि यह वाली व उसके अंदर होते हैं थोड़ी बैटर क्वालेटिएist द्यानौ बड़ाई के पूरे छे मिलेंगे आपको मात्र 900 रुपए 5-500 इसके अंदर 6000 गज मांजा पूरा होगा नो तारका होगा और बैटर क्वालिटी होगी इससे आप 42 इंची से 64 इंची तक पतंग उड़ा सकते हो आराम से हम आपको बारेल की कुछ बैटर बैटर क्वालिटी दिखाना चाहते हैं यह है ब्लेक गोल्ड यह ब्लेक गोल्ड है का क्वालिटी होती है इसको चट से मैदान विए आराम से ऊड़ा सकते हैं इस पे आप 34 सिंची की पतंग आराम से ओड़ा सकते हैं यह देख सकते हो आप यह देख सकते हो आप आपब लेड का मांजा होता है यह हमारे यह से किस तरीक से काम करता और मांजा आपको एक ही पतंग में सुबह से शाम हो जाएगी यह आसमान को खाली करने वाला मांजा है जो आप एक ही पतंग उड़ाओगे उसको भी वापस उतार के आप रख लोगे यह पड़ेगा हमारे यह से मातर सतरा सु रूपे का मार्किट प्रैस है उसे हम काटने वाले मांजे से और यह प्लास्टिकी जो रस्ति इसके आठ राउंड होंगे उसको एक जटके में मांजा काट देगा भी यह तो करिए एक बार ऐसा मलब एक बार वह चमतकार करके दिखा दीजे मारी ओडियंस को टेस्ट करने वाले यह लाइव टेस्ट आ आप पतंग के अंदर आप पूरा आस्मान खाली कर दोगे यह देख यह देखो एक बार में काट दिया इन्होंने मतलब यह है कि आप 16 पतंग काटने के बाद मांजा अभी वैसा का वैसा यह देखिए आप सुबा गर एक पतंग लेकर च्छत पे चड़ोगे ना तो वह वा कोटा धागा होता ना उसमें कितनी वैराइटी यहां पर मिलेगी तो वह सारी हमने यहां पर निकाल की रखी है तो अभी आदिल भाई एक एक करके आपको बताएंगे हम से कॉंटेक करने के लिए आप हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन में देख रहे होंगे मेरा नंबर है 7014293407 हमारी शौप का नाम है हाजी मौमद यूनुस पतंग वाले मेरा नाम है मौमद आदिल अनसारी रामगज बजार काइट मार्किट हांडीपुरे में पतंग की होता है यह 35 रुपे के बारा पीस पांच रूपे से और 35 के लचार होता है यह पर अन्दर या पर से 14 रगोंड के दरims點 आप एक यानी 18 रुपए बड़ावाल आता है यह वाला साथ से संतहर रुपए अर्यावर बचता है इंडर तुड़ी बैटर क्वालिटी हैती यह वाली यह देख सकते वह यह चारुसूरुपए का मों एक पीश पढ़ता है तो गाइज आप इंडिया की किसी भी कौने में बैठे हो अगर आपको जैपूर की पतंग, चर्किया, मंजे, कुछ भी चाहिए ना आप आदिल भाई को ओल आवर इंडिया से कॉंटेट कर सकते हैं, मिनीमम जो ओडर है वो दस जार कर रहेगा जैसे कि ये बता रहे हैं, तो आप माल को देख सकते हैं, पूरी दुकान में खचाकत यहाँ पर माल भरा हुआ है अब आम आपको दिखाने वाले हैं चर्किया, धागी की चर्किया, यह सबसे छोटे साइस की चर्किया है, यह 48 रूपे की 12 पीस प्रती है और 5-10 रूपे की सेल आउट होती ही मार्केट के अंदर, एक इससे बड़ा वाला साइस आता है, यह आपको पढ़ेगा 75 रूपे द यह देख सकते हैं, एक बड़ा साइज आता है, यह वाला, 20 रूपे का पढ़ता है, 30-40 रूपे का बिखता है, यह वाला साइज, डबल कलर होता है, इससी के अंदर आती है लकडी की चर्किया, यह देख सकते हैं, कितने खुपसूरत चर्किया है, यह बहुत खुपसूरत ये आपको 33 उर्पे का एक पीस पड़ता है और 60-70 रुपे का मार्केड के अंदर बिखता है ये वाला अब आते हैं हम फाइवर की ऊपर ये फाइवर की चर्की है दोरील फाइवर इसके अंदर 2000 मांजा आता है 2000 मिटर सादा आती है इसके अंदर इस्चील डंडी और फायवर की चर्खी होती है यह आपको मातर 20 रुपे की पढ़ने वाली होलसेल के अंदर 30-40 रुपे की बिक्ती है मार्केट में यह एक इसी के अंदर बड़ा वाला पीस आता है यह वाला यह आपको 25 रुपे का पढ़ने वाला है चास रुपे का सेल आउट दैए वाला इस टील डंडी ऊषिए रगा चरकाई होता है यह देख सकते हो इसा कि अंदर लखडी के इंदर बड़ा सभी होती है बेस्ट ब्यूटी वफीटी शीठ पर होती है यह सो रूपे की बिक्ति और आपको 45 रुपे की पड़ती होल सेल के अंदर देख सकते हो आप इसी के अंदर एक आठम की स्पेशल चर्खी उत्ती है इस्पेशलिस लोगों के लिए होती है जो पतंग के शोकिन होते हैं यह सब उनका आइटम होता है यह आपको 80 रुपे की प आप पूरे इंदुस्तान के अंदर किसी भी कोने आप आप हमसे माल मंगा सकते हैं अभी हम इनका जो विजिटिंग काड बता दो कहां पर है आपका कि विजिटिंग काड एक बार देख लीजिए और जो भी आपको जो माल लेते हैं जो भी आपको पूरा यह प्रॉपर बि आइ हॉब दोस्तो आपको वीडियो पसंद आयोगी आज हमने आदिल भाए की शौप को सेकिंड टाइम कवर किया है पिसले साल भी वीडियो मनाई थी और अभी वीडियो मनाए है ताकि जो भी पतं के शौकीन है जो मान्जे की शौकीन है अलोवर इंडिया से इनको कहीं से भी content कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आती है ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा लाल कलर का बटन आ रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो मेरे चैनल पर देखने को मिलती रहे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो मिस्टर अंडरिस्कोर अंडरिस्कोर जैप्रिक नाम से इंस्टाग्राम है और इसी के साथ आज की वीडियो हम समाप्त करते हैं नमस्कार जैहिर